नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका जेके newspoint में और मैं हूं आपका होस्ट करण दमीर। गुड गवर्नेंस के सिद्धांत पे हमारी सरकार आगे बढ़ रही है और इसी के अंतर्गत उन्होंने आर्टिकल 3112 सी के अंतर्गत एक कमेटी बनाई थी, जिस कमेटी का काम था गवर्नमेंट नौकरियों में ऐसे लोगों को ढूंढना जिनका लिंक जो है टेरर आउटफिट के साथ है या वो किसी न किसी तरह टेररिस्ट को मदद करते हैं, उनको ढूंढ निकालना और नौकरियों से बाहर निकाल देना। इस कमेटी ने पिछले एक ही साल में 34 ऐसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ढूंढ निकाला जिनका किसी न किसी तरह कोई लिंक टेररिस्ट या वो किसी न किसी तरह मदद किसी टेररिस्ट आउटफिट को करते थे और उन्हें बाहर निकाल दिया गया। 30 मार्च 2022 को इस कमेटी ने 5 नाम दिए हैं जिनको नौकरियों से बाहर निकाल दिया गया है। आपको जान के हैरानी होगी, इन 5 में से 2 एम्प्लॉय जो हैं वो jammukashmir पुलिस डिपार्टमेंट को सर्व करते थे, जिनमें से सबसे पहला नाम आता है तौसीफ अहमद मीर का, जिसके डायरेक्ट लिंक थे हिजबुल मुजाहिदीन के साथ। इस इंसान का जो पास्ट है वो भी टेररिस्टों के साथ जुड़ा हुआ था, क्योंकि इसका जो फादर था वो भी एक टेररिस्ट था जिसे 1997 के एक मिलिटेंट ऑपरेशन में मार गिराया गया था। इस, इस इंसान ने 5 टेररिस्टों को 2017 में एक इंफॉर्मेशन दी थी, जिसके इंफॉर्मेशन के बेस पे उन लोगों ने एक देशभक्त, देशभक्त सिपाही को, कांस्टेबल को मार गिराया था। इसका मेन काम था अपना प्रोपागेंडा जो है हिजबुल मुजाहिदीन का, उसको आगे बढ़ाना और यूथ को रिक्रूट करना अपने हिजबुल मुजाहिदीन में ट्रेनिंग दिलवाने के लिए और उन्हें मिलिटेंट बनाने के लिए। इस इंफॉर्मेशन के बेस पे इसके ऊपर एक एफआईआर दर्ज की, की गई 2017 जुलाई में पुलिस स्टेशन शोपियां में, और उसके मुताबिक ही इसके ऊपर पीएसए लगाया गया और इसे नौकरी से सस्पेंड कर दिया गया था। और 30 मार्च 2022 को फाइनली इस कमेटी के सिफारिश पे इस इंसान को नौकरी से बाहर निकाल दिया गया। दूसरा नाम जो पुलिस डिपार्टमेंट को सर्व करता था वो था कांस्टेबल शाहिद हुसैन राथर। इस राथर का काम था जो वेपन्स होते हैं उन्हें वैली के एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसफ़र करना और मिलिटेंटों की मदद करना। जिस वक्त इस इंसान को इसकी प्राइवेट स्विफ्ट कार में पकड़ा गया उस वक्त भी इसके पास 10 हैंड ग्रेनेड थे, 2 चाइनीज पिस्टल थी और इसके पास से ड्रग्स भी मिले थे।
ड्रग्स, जिसको हम नार्को टेरर कहते हैं, वो भी ये इंसान अपनी वर्दी की आड़ में पूरे jammukashmir में कर रहा था। तीसरा नाम गुलाम हसन परे, जो एक सिविल डिपार्टमेंट में कंप्यूटर ऑपरेटर था और इसके डायरेक्ट लिंक जो थे वो इस्लामिक स्टेट जेके के साथ थे और इसका मेन काम था जो यूथ होता है उसको बरगलाना और इस्लामिक स्टेट में इनकी दाखिल करवाना। इसके जो ताल्लुकात थे वो दो हज़ार नौ से जलामत जमात इस्लामी के साथ भी थे। इसका मेन काम था जमात इस्लामी के लिए लोगों को बरगलाना और मिलिटेंटों के साथ मिलके यूथ को बरगला के उन्हें भी मिलिटेंट बना देना। इसने एक वायलेंट प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज कराया था परिमपोरा में, जिसके बेस पे इसको नौकरी से बर्खास्त किया गया था और अब फाइनली इसको 30 मार्च को इस नौकरी से बाहर निकाल दिया गया। चौथा नाम है अरशद अहमद दास, जो एक गवर्नमेंट टीचर था शोपियां में। आप सोचिए, जिस पेशे से हमारी सोसाइटी की नींव रखी जाती है, इन लोगों ने उस पेशे को भी नहीं छोड़ा। एक गवर्नमेंट टीचर जो साउथ Kashmir अवंतीपोरा का रहने वाला था और उसके डायरेक्ट ताल्लुकात थे हिजबुल मुजाहिदीन के साथ, इसने एक मॉब बनाया था जिसने स्टोन पेल्टिंग की हमारी शान सीआरपीएफ के ऊपर, जिसके बुनियाद पे इसको नौकरी से बाहर निकाला गया और अब फाइनली इसको नौकरी से टर्मिनेट कर दिया गया है। पांचवा नाम है शराफत अली खान, जिसका शराफत से दूर दूर तक कोई लेन देन नहीं है। ये इंसान एक अर्दली था हेल्थ डिपार्टमेंट में। आप खुद सोचिए, जिस इन डिपार्टमेंट के लोग अपनी पूरी ज़िंदगी इंसानियत की सेवा में लगा देते हैं, इन लोगों ने उस डिपार्टमेंट को भी नहीं छोड़ा। इसका मेन काम था करेंसी जो होती है, फेक करेंसी जो होती है, उसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना और मिलिटेंटों को वक्त बेवक्त इनको करेंसी सप्लाई करना ताकि वो यूथ को खरीद सकें या यूथ को बरगला सकें और उन्हें मिलिटेंट बना सकें और मिलिटेंट जो ऑपरेशंस होते हैं उनमें उनकी भागीदारी करवा सकें। शराफत अली खान को अरेस्ट किया गया था शाहिद हुसैन राथर के साथ 2021 जून में और अब इसको फाइनली टर्मिनेट कर दिया गया है 30 को मार्च को 2022 को। इस कमेटी ने वाकई बहुत अच्छा काम, काम किया है, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो मिलिटेंटों को मदद करते हैं या मिलिटेंट आउटफिट को मदद करते हैं, उनको ढूंढ निकालने में और बाहर निकलवाने में इस कमेटी ने बहुत सारे काम किए। उनमें से दो नाम ऐसे थे जो काफ़ी चर्चा में रहे थे पिछले साल, जो बेटे हैं उस इंसान के जो पाकिस्तान से एक टेरर आउटफिट चलाता है जिसका नाम है सैयद सलाउद्दीन। जी हाँ, उसके दोनों बेटों को भी नौकरी कर रहे थे, वो गवर्नमेंट नौकरी कर रहे थे हमारे jammukashmir डिपार्टमेंट में, और इन लोग, इस कमेटी ने उनके खिलाफ पूरी इंक्वायरी की और उन्हें भी नौकरी से बाहर निकलवाला। एक और इंसान का नाम काफ़ी आप जानते होंगे जो डीएसपी था jammukashmir पुलिस डिपार्टमेंट में, दविंदर सिंह, उसके खिलाफ भी इसी कमेटी ने जो इंक्वायरी की और उसको नौकरी से बाहर निकलवाया। इस कमेटी ने पिछले एक साल में बहुत अच्छा काम किया है और टोटल 34 इंसान हैं जिनको इन्होंने नौकरियों से बाहर निकलवा दिया है। हम उम्मीद करते हैं कि ये कमेटी आने वाले टाइम में और अच्छा काम करे और और ऐसे इंसानों को ढूंढ निकाले जो हमारी गवर्नमेंट नौकरियों में होने के बावजूद ऐसा काम करते हैं जो हमारे देश के खिलाफ जो टेररिस्ट हैं उनकी मदद करते हैं, और ये भी टेररिस्ट ही गिने जाएंगे। जी हाँ, जो उन लोगों की मदद करते हैं जो टेररिस्ट हैं और उनको इंफॉर्मेशन सप्लाई करते हैं वो भी टेररिस्ट हैं। हम अब कोशिश करते हैं कि ये जो हम कोशिश करेंगे कि इस कमेटी की जहां तक हो सके वहां मदद करें, ताकि ये कमेटी उन लोगों को ढूंढ निकाले जो टेररिस्टों की मदद करती है। आने वाले वक्त में अगर ये कमेटी और नाम देती है जिनको नौकरियों से बाहर निकलवाना होगा या नौकरियों से बाहर निकाला जाएगा, तो आपके साथ उन नामों को ज़रूर साझा किया जाएगा। इस वक्त के लिए इतना ही। करण दमीर, JK newspoint. शुक्रिया।